इस तितली के पंखों का रंग भूरा बैंगनी होता है जिस पर काले धब्बे और रेखाई होती है इसके पंखों के पीछे की ओर नारंगी और काले रंग के छोटे छोटे नेत्र जैसे धब्बे बने होते है इस तितली के शरीर का रंग भूरा होता है इसका जीवन चक्र चार चर्नों में होता है अंडा, लार्वा, प्यूपा और वयस इस प्रजाती की तितली का नर्ख, मादा दोनों का रंग एक जैसे होते है इस प्रजाती की वयस्क तितलियां उभरने के बाद लगभग दो सप्ताह तक जीवित रहती है इस सुंदर सी तितली को संरक्षित करने के लिए हमें इसके आवास को संरक्षित करने और हमें कीतनाशकों के उप्योग को कम करने की आवशक्ता है इस तितली का इंग्लिश नाम दे ग्रे पैंसी बटरफ्लाई है इसका वैज्यानिक नाम जूनोनिया एटलाइट्स है आम भाशा में इसे चंदनारी तितली कहते है चंदनारी आमतोर पर पानी के पास नदियों के किनारे जाडियों में या गीली मिट्टी वाली घासों में पाई जाती है यदि यह जानकारी ज्यान वर्धक लगी हो तो वीडियो को लाइक शेर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे धन्यवाद क्यों पास दूदियों सब्सक्राइब जड़ HERगे उनीवाद क्या है क्यारी आमतोरू Гाँशर्ध में बादा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो गूआ हो एक दो कर दो एक दो करने हैं